नमस्कार, Samachar Bundelkhand में आपका स्वागत है। मैं हूं जॉली। आइए सबसे पहले नजर डालेंगे झांसी की कुछ खास खबरों पर। नगर निगम के अतिक्रमण दस्ते की लगातार एक के बाद एक गुंडई और मारपीट की घटनाएं सामने आ रही हैं। इस दस्ते ने कुछ दिन पहले ही एक महिला की मारपीट की थी। अब इसी दस्ते के कर्मचारियों ने अतिक्रमण हटाने के दौरान झांसी व्यापार मंडल के अध्यक्ष संतोष साहू के साथ भरे बाजार में सरेआम मारपीट कर दी और पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से वायरल हो रहा है। इस तरीके की घटनाएं अतिक्रमण दल की तरफ से बढ़ती ही जा रही हैं, पर नगर निगम के अधिकारी मौन क्यों हैं और इस दस्ते पर कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे हैं, यह एक बड़ा सवाल है। महिला की मारपीट का वीडियो व व्यापारी की मारपीट का वीडियो सबसे बड़ा सबूत है, फिर भी नगर निगम के अधिकारी चुप्पी साधे हैं क्यों? मारपीट का वीडियो वायरल होने के बाद झांसी व्यापार मंडल के अध्यक्ष संतोष साहू मैदान में आए और उन्होंने कहा कि यह तो मारपीट हुई है मेरे साथ, अगर व्यापारियों की कोई भी समस्या होगी तो हम जान भी दे देंगे। उन्होंने अतिक्रमण दल पर लगाए अवैध वसूली न देने पर व्यापारियों का उत्पीड़न करने का आरोप लगाया है।
देखिए, हमारे एक व्यापारी भाई जिनकी बीकेडी चौराहे पर चाट की दुकान है, उस व्यापारी का हमारे पास फोन आता है कि नगर निगम के मिलिट्री की ड्रेस में एक साथ 20 से 25 लोग उनकी दुकान पर आए हैं और उनकी दुकान पर उनका पाँच हजार रुपए का चालान बना रहे हैं। और उन्होंने जब रिक्वेस्ट की तो उस बात को नहीं माना गया, बल्कि उनके साथ मारपीट कर दी गई। तो उन्होंने मुझे फोन किया कि अध्यक्ष जी, उन्होंने जब मुझे इस बात की सूचना दी, जानकारी दी, तो मैं तुरंत पहुंचा कि व्यापारी के साथ मारपीट कैसे कर रहा है कोई और क्यों कर रहा है। तो जब मैं वहां पहुंचा और मैंने उनके कर्नल से कहा कि मुझे आपसे बात करनी है, और कर्नल जी को जो उनके कर्नल को मैंने बताया कि श्रीमान जी आप किसी व्यापारी के साथ मारपीट कैसे कर सकते हैं, तो उनके एक व्यक्ति जो उनके साथ मिलिट्री की ड्रेस में थे, उनका कहना था कि हम लोग मर्द हैं, चूड़ियां नहीं पहन रखी हैं, हम किसी के भी साथ मारपीट कर सकते हैं। और उस बात को लेकर उन्हीं के कुछ साथियों ने बल्कि मेरे साथ भी धक्का ढाई करते हुए मारपीट कर दी। और मारपीट करने के बाद जब हमने उनसे इस बात के लिए अपना फोन निकाला और अपनी जानकारी उच्च अधिकारियों को देना चाहिए तो उन्होंने फोन भी छीन लिया। और उसके साथ साथ जब व्यापारी भाइयों ने हमें अंदर दुकान के अंदर कर दिया कि और हम सभी ने मिलकर उस मिलिट्री की ड्रेस का सम्मान रखते हुए, देश के कानून और व्यवस्था का सम्मान रखते हुए किसी भी प्रकार से अर्गनल कोई भी काम नहीं किया, कानून के विरोध में कोई काम नहीं किया, लेकिन उन्होंने कानून की सारी धज्जियां उड़ाते हुए व्यापारी के साथ मारपीट की। और मैं संतोष साहू, अध्यक्ष झांसी व्यापार मंडल उत्तर प्रदेश, ये आप सबके चैनल के माध्यम से अवगत कराना चाहता हूं कि व्यापारियों के मान सम्मान स्वाभिमान की रक्षा के लिए ये तो पिटाई और लड़ाई हुई है। अगर मुझे जान भी देनी पड़ेगी तो मैं पीछे नहीं हटूंगा और मैं व्यापारियों की रक्षा के लिए हमेशा काम करता रहूंगा। इन चीजों से मैं डरने वाला नहीं हूं।